हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और ये है Redmi K20 Pro के अंदर एक सुपर अमेजिंग ROM जिसकी ऑप्टिमाइजेशन आपको डेफिनेटली पसंद आने वाली है। और इस ROM को मैं फर्स्ट टाइम जो है K20 Pro के अंदर यूज़ कर रहा हूँ। वैसे ये जो ROM है मैंने पर्सनली काफ़ी ज़्यादा ट्राई की है अपने Redmi Note 7 Pro के अंदर, बट इसके अंदर जो ऑप्टिमाइजेशन है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा कमाल की मिल जाती है। और ये जो ROM है वो है SuperiorOS का लेटेस्ट अपडेट जो कि अनऑफिशियली अवेलेबल है, बट इसकी जो ऑप्टिमाइजेशन है वो आपको पसंद आएगी। चलो वीडियो स्टार्ट करेंगे, बट उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कर सकते हो। 17 के जल्दी ही होने वाले हैं तो प्लीज़ थोड़ी हेल्प कर सकते हो और उसके साथ वीडियो को भी प्लीज़ लाइक कर सकते हो। सबसे पहले बात करेंगे ROM के अबाउट फोन पेज से। तो आपको यहाँ पर मिल जाता है डिवाइस कोड नेम रफाइल, उसके बाद SuperiorOS वर्जन है 12L और यहाँ पे अगर आप देखोगे एंड्रॉयड वर्जन 12 है। अगस्त 5 2022 से एंड्रॉयड सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा, जस्ट वन मंथ ओल्ड है। उसके बाद सोवियत स्टार कर्नल है सितंबर 11 से Updated एंड जो सिलनिक स्टेटस है वो आपको एनफोर्सिंग मिलेगा। सबसे पहले आपका जो डिवाइस है ROM के अंदर वो आपको सर्टिफाइड मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर वाइड वन एल वन आपको देखने को मिलेगा एंड गूगल फोटोज़ के अंदर स्पूफिंग आपको यहाँ पर नहीं मिलती, बट एफ टू एफ एस का सपोर्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। एंड ये मैक्सिमम चार्जिंग स्पीड 18 वाट से मेरे को मिली। चार्जिंग टाइम में मैक्सिमम टेम्परेचर 38 डिग्री के आसपास गया, उससे ऊपर बिल्कुल भी नहीं गया। एंड जो यहाँ पर टेम्परेचर है और स्पीड है वो आप देखोगे 2000 मिली एम्पियर के आसपास आ रही थी उस टाइम में। और अगर आप ROM को यहाँ पर नॉर्मली यूज़ करना चाहते हो, बिल्कुल नॉर्मली बिना गेमिंग वगैरह के हैवी टास्क के, तो मैक्सिमम आपको एक्टिव ड्रेन मिलेगा 8 से 9 परसेंट पर आवर के आसपास, आइडल ड्रेन 0 परसेंट पर आवर के आसपास है। वैसे आइडल ड्रेन मैं आपको आगे दिखाऊंगा, यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो zero percent zero point one eight percent per hour के आसपास और डीप स्लीप काफ़ी अच्छे से यहाँ पर वर्किंग है। और अगर आप ROM को थोड़ा हैवी भी यूज़ करना चाहते हो, ये जो यूसेज है ये नॉर्मल प्लस बीजीएमआई के साथ में है और यहाँ पर एक्टिव ड्रेन ऑलमोस्ट 13 से लेकर 14 परसेंट के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। और सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ की बात करें तो 93 परसेंट तक सीपीयू थ्रॉटल होता है, वन लाख एट्टी थाउजेंड के आसपास मैक्सिमम जीआईपीएस और एवरेज है वन लाख सेवेंटी टू थाउजेंड के आसपास। और ये आपको गीक बेंच 5 के स्कोर्स देखने को मिल जाएंगे एंड ये आपको वाइल्ड लाइफ टेस्ट के अंदर स्कोर्स मिलते हैं। अब इस ROM में जो आपको स्टॉक कैमरा मिलता है वो आप देखोगे तो ये जी कैम 8.1 है बी एस जी वाला, और यहाँ पे आपको जो है slow motion videos I think working देखने को मिल जाती है वन बाई एट एक्स के ऊपर, बट ये लैग करता है। वन बाई फोर एक्स के ऊपर वर्किंग है और स्टेटस बार के जो आइकॉन्स है वो आपके डिसअपियर होते हैं। अब एल एम सी 8.4 के ऊपर मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है तो उसको भी इंस्टॉल कर रखा है। तो इसके अंदर ना यहाँ पर आपका अगर आप MIUI वाली कन्फिग मैंने दो आपके साथ शेयर की थी, फर्स्ट वाली मिलती है ए ओ एस पी वाली, दूसरी MIUI वाली। अगर आप यहाँ पर जो है MIUI वाली को अप्लाई करते हो तो आपका अल्ट्रा वाइड वगैरह वर्किंग है, टू एक्स लेंस भी आपका वर्किंग है। I don't know but यहाँ पर जो ब्लैक एंड वाइट है वो मे भी आपका वर्क ना करे मोड, बट अल्ट्रा वाइड वगैरह सब कुछ यहाँ पर काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। इवन जो वीडियोज़ है ना स्लो मोशन के अंदर one by four X, even one by eight X के ऊपर भी वर्किंग है। और यहाँ पर आपको जो है ऑप्शन नहीं मिलते फोर के वगैरह के, बट आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस में वीडियोज़ को रिकॉर्ड यहाँ पर कर सकते हो। और इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखी है, आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो अगर आपको इस जी कैम का लिंक चाहिए। अब रोम के ऑप्टिमाइजेशन की बात करेंगे, ओवरऑल यूआई का एक्सपीरियंस कैसा है वो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। First of all quick setting panel को पुल डाउन करोगे ना तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, कोई लैग स्टटरिंग वगैरह यूआई के अंदर नहीं आएगा। और अगर हम बात करते हैं ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन के स्पीड्स की, तो वो आप चेकआउट कर सकते हो, वो भी लिटरली काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। जो फर्स्ट चीज़ आपको यहाँ पर पसंद आएगी वो इसका यूआई एक्सपीरियंस है। जो एनिमेशंस है ना वो लिटरली बटरी स्मूथ आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड रिसेंट्स का मेन्यू भी अगर आप देखोगे तो ये भी आपको लेटेस्ट Updated मिलेगा। बट जो ये लॉन्चर है वो आपको पिक्सल लॉन्चर नहीं मिलता, ये वाला जो लॉन्चर है ये आपको मिल जाता है यहाँ पर, जो इस रोम का नेम है SuperiorOS का लॉन्चर, तो ये आप यहाँ पर चेकआउट कर लेना। आपको आइकन्स के अंदर आइकन पैक कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिलेगा, होम स्क्रीन के अंदर सब के सब ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ऐप ड्रॉर के भी आपको ऑप्शंस मिलेंगे, देन रिसेंट्स के अंदर भी आपको मेमोरी इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, मिसलेनियस में आपको जो है टास्क बार वगैरह का ऑप्शन मिलेगा और बैकग्राउंड ब्लर का जो डेप्थ है उसको आप कस्टमाइज कर सकते हो। लेफ्ट साइड में जो गूगल कार्ड्स की ऑप्टिमाइजेशन है वो भी आप चेकआउट कर लो। जो रोम है वो लिटरली बहुत ज़्यादा स्मूथ आपको मिल जाती है। आपको सबसे जो बेस्ट चीज़ लगेगी ना इसकी वो यूआई ऑप्टिमाइजेशन है। नाउ बात करते हैं सेटिंग्स की, और सेटिंग्स के अंदर इंटरफेस आपको कुछ ऐसा मिलेगा। यहाँ पे सबसे पहले सुपीरियर गुडीज का ऑप्शन है, अबाउट प्रोजेक्ट का ऑप्शन है, यहाँ पर कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको यहाँ पर जो है मोनेट इंजन का ऑप्शन मिलता है, ब्लैक थीम का भी ऑप्शन है, हेलनाइट बॉडी फॉन्ट्स भी काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएंगे तो इनको यूज़ कर सकते हो। आइकन पैक्स है, उसके बाद सिग्नल आइकॉन भी काफ़ी ज़्यादा आपको मिल जाएंगे, मैक्सिमम जो भी है ना वो सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। स्टेटस बार के अंदर वॉल्टी आइकॉन्स आपको मैक्सिमम मिल जाते हैं, I think यहाँ पर 24 टाइप्स के, तो वो भी आप अप्लाई कर सकते हो। वो वाईफाई आइकॉन है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको ऑप्शन मिलेगा क्लॉक एंड डेट को कस्टमाइज करने का। इवन अगर आप बैटरी स्टाइल्स देखोगे तो वो भी आपको मिलेंगे। नेटवर्क स्पीड के अंदर सबके सब ऑप्शंस हैं। क्विक सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पर डेटा यूसेज है, ब्राइटनेस के रिगार्डिंग ऑप्शंस आपको मिलेंगे। बटन्स की बात करें तो ये ऑप्शंस हैं। देन नेविगेशन बार के अंदर सिस्टम नेविगेशन मिलेगा जिसमें टू बटन थ्री बटन है और डेड जोन का ऑप्शन है, जेस्चर बार है, हैप्टिक फीडबैक है, एडवांस जेस्चर ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। बट जो आपकी पिल की लेंथ है ना वो यहाँ से आप इंक्रीज नहीं कर सकते। उसके बाद जेस्चर्स के अंदर आपको यहाँ पर जो है थ्री फिंगर जेस्चर भी देखने को मिलेगा और डबल टैप का ऑप्शन है लॉक स्क्रीन वगैरह के ऊपर। लॉक स्क्रीन के अंदर आपको चार्जिंग इन्फो का ऑप्शन मिलता है एंड पावर मेन्यू में एडवांस रीस्टार्ट है। नोटिफिकेशन के अंदर इनकॉल वाइब्रेशन ऑप्शंस हैं। मिसलेनियस के अंदर आओगे तो इग्नोर विंडोज सिक्योर फ्लैग्स है, वेक ऑन प्लग का ऑप्शन है, रिपल इफेक्ट मिल जाएगा।
ऐप्स के अंदर अगर आ जाते हो तो यहाँ पर आपको गेम स्पेस देखने को मिलेगा, लेटेस्ट वाला है। और अगर हम बात करते हैं बैटरी की तो यहाँ पर जो यूसेज है वो आपको एंड्रॉयड 11 का मिलेगा, बट जो ये वाला आपको यूआई है वो कॉर्वस के लेटेस्ट 4.0 से Updated मिल जाता है, यानी कि उसके जैसा ही है। और अगर हम बात करते हैं साउंड की तो यहाँ पर आपको जो है आ, कोई भी मी साउंड इन्हेंसर वगैरह देखने को नहीं मिलता और AOSP वाले आपको यहाँ पर साउंड्स देखने को मिलेंगे। उसके बाद डिस्प्ले के अंदर आओगे, यहाँ पर आपको जो है मैं चेक करवा देता हूँ, कलर्स का ऑप्शन मिल जाएगा। एंड अगर आप आ जाते हो टैप टू वेक है, एम्बिएंट डिस्प्ले के अंदर सब जेस्चर्स हैं, HBM मिलेगा, DC डिमिंग वगैरह दोनों आपके लिए प्रेजेंट है। और Wallpaper एंड स्टाइल के अंदर मैक्सिमम जो ग्रिड्स आपको मिलेंगे वो थोड़े ज़्यादा हैं, आपको मिलता है सिक्स क्रॉस टेन तक। थीम्ड आइकॉन मिल जाता है जो कि वर्किंग है। और सिक्योरिटी में फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट और ऐप लॉक तीनों है। स्क्रीन ऑफ एफओडी की जो स्पीड है वो आप चेकआउट कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा फास्ट आपको मिलती है एंड कोई भी डिले आपको यहाँ पर नहीं फील होने वाला। और एफओडी के रिगार्डिंग वैसे यहाँ पर ना एनिमेशन या फिर आइकॉन का ऑप्शन आपको नहीं मिलता, बाकी सभी चीज़ें प्रेजेंट है। एंड यहाँ पर जेस्चर्स मैंने ऑलरेडी आपको चेकआउट करवा दिए। ओके, जो यूआई की ऑप्टिमाइजेशन है वो आपको सुपीरियर मिल जाती है। एंड यहाँ पे अगर आप गेमिंग की बात करना चाहते हो, बीजीएमआई मैंने ट्राई किया एंड जो एक्सपीरियंस है ना वो नेक्स्ट लेवल आपको देखने को मिल जाता है। जो रिस्पॉन्स आपको मिलता है, जो स्मूथनेस मिलती है बीजीएमआई के अंदर एंड जो एफपीएस आपको कंसिस्टेंट मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग आपको मिलेगा। एंड ये ROM डेफिनेटली रिकमेंडेड है गेमिंग के लिए, इवन हार्डकोर गेमिंग के लिए भी रिकमेंडेड है। और इससे ही मिलती जुलती एक ROM आपको और रिकमेंड कर सकता हूँ, वो है पिक्सीज ओएस का, जो लास्ट हमने 5.1.5 android 12l update review किया था, तो वो भी आपको फुली रिकमेंडेड है। एंड ये वाली ROM भी फुली रिकमेंडेड है मेरी तरफ से। अगर आप गेमिंग के लिए ROM ढूंढ रहे हो और एक बेटर सा यूआई एक्सपीरियंस और कस्टमाइजेशन चाहिए, ये ROM आपको निराश बिल्कुल भी नहीं करने वाली। एंड ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस है इस ROM के साथ में स्टार्टिंग से ही, और ये जो ROM है वो मेरी पर्सनल फेवरेट भी थी एक टाइम में और फिर से यहाँ पर अभी बन चुकी है। सो इस ROM को आप डेफिनेटली ट्राई करो। मेजर हीटिंग इश्यूज वगैरह आपको नहीं आने वाले। मैक्सिमम जो यहाँ पर टेम्परेचर गया था ना गेमिंग के टाइम में, वो मैंने I think यहाँ पर किया था, तो यहाँ पर जो मैक्सिमम टेम्परेचर था 40 डिग्री के आसपास, मैक्सिमम 41 मान सकते हो, इससे ऊपर टेम्परेचर नहीं जाएगा। इवन अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी करोगे तो कोई परफॉर्मेंस के ऊपर इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला। एफपीएस काफ़ी ज़्यादा लाजवाब आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो ये दो रोम्स जो मैंने आपको बताई, दोनों को आप ट्राई करो गेमिंग के लिए, आपको कोई भी इश्यूज नहीं आने वाले। और अगर आपको एक यहाँ पर बेटर एक्सपीरियंस भी चाहिए ना, तो ये ROM फिर भी आपको रिकमेंडेड है अगर आप गेमिंग नहीं करना चाहते तो दोनों के लिए आपको ये ROM रिकमेंडेड मिल जाती है। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करके जाना। मिलेंगे नेक्स्ट डॉट ओ एस के सिक्स पॉइंट जीरो अपडेट के अंदर।